नमस्कार, First Bihar Jharkhand देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। बिहार में जिस तरीके से अचानक सत्ता परिवर्तन हुआ और नीतीश कुमार ने जिस तरीके से बीजेपी को एक बड़ा झटका दिया, उसके बाद से बीजेपी के जो तमाम मंत्री हैं, विधायक हैं, नेता हैं, आप कह सकते हैं वो नीतीश कुमार पर आक्रामक दिख रहे हैं और लगातार जो बयानबाजी है वो तेज होती जा रही है। बता दें कि इसी बीच अब जो बीजेपी ने किया है मणिपुर में, उसको लेकर भी जो राजनीतिक सरगर्मी है वो बढ़ गई है। आपको बता दें कि मणिपुर में अब बीजेपी ने नीतीश कुमार को बड़ा झटका दे दिया है और jdu के छह में से पांच विधायकों को तोड़कर अपने पार्टी में मिला लिया है। आपको बता दें कि जिस तरीके से मणिपुर में jdu में एक बड़ी टूट देखने को मिली है, उसके बाद से राजनीतिक सरगर्मी और ज़्यादा तेज हो गई है और आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो जारी हो गया है। बता दें कि कल इसी पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बयान भी सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि अन्य पार्टियों को तोड़कर अपनी पार्टी में मिला लेना ये कहाँ का संवैधानिक काम है। अब आपको बता दें कि नीतीश कुमार के इस बयान को देखते हुए जो चिराग पासवान है उन्होंने ट्वीट किया है। बता दें कि चिराग पासवान ने उनके एक छोटे से बाइट को आ, ट्वीट किया है और उस पर उन्होंने लिखा है कि नीतीश कुमार जी, जिस तरीके से आपने हमारी पार्टी के सांसद और विधायक तोड़े थे, तो वो कौन सा संवैधानिक काम किया था आपने? आपने हमारे परिवार में ही फूट डाली, तब किस निंद्रा में सोए हुए थे आप? साथ में चिराग पासवान ने यह भी कहा है कि जिसके घर खुद शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं मारा करते। चलिए बताते हैं कि चिराग पासवान ने अपने ट्वीट में क्या कुछ लिखा है और किस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला है और उनसे सवाल भी पूछा है। चिराग पासवान ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने एक बात तो बिल्कुल सही कही है कि अन्य पार्टियों से विधायक तोड़ के अपनी पार्टी में मिलाना असंवैधानिक होता है। तो मुख्यमंत्री जी, जब आपने लोक जनशक्ति पार्टी के विधायक और सांसद तोड़े तब कौन सा संवैधानिक काम किया था? साथ ही उन्होंने लिखा है कि इतना ही नहीं, आपने तो मेरा घर, मेरे परिवार में फूट डाली, तब आप कौन सी निंद्रा में सोए हुए थे? आज जब खुद पर बात आई तो बात संवैधानिक और असंवैधानिक की होने लगी। नीतीश कुमार जी जब खुद के घर शीशे को हो तो वह दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं मारा करते। तो देखा आपने कि किस तरीके से चिराग पासवान ने नीतीश कुमार को जवाब दिया है और आप कह सकते हैं कि एक जोरदार हमला भी बोला है। बता दें कि जिस तरीके से बीजेपी ने मणिपुर में jdu के पांच विधायकों को अपनी पार्टी में शामिल करा लिया है, उसके बाद से बिहार की राजनीति भी और ज़्यादा तेज हो गई है और लगातार जो आरोप प्रत्यारोप का दौर है वो जारी है, ट्विटर वॉर जारी है। और इसी बीच चिराग पासवान ने भी नीतीश कुमार पर जमकर ट्विटर के जरिए निशाना साधा है। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए First Bihar Jharkhand के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे वीडियो पर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।